आज हम बाबर पढ़ेंगे। बाबर पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच ईस्वी तक शासन किया था, मतलब इसका कार्यकाल था। पंद्रह अक्टूबर पंद्रह पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस को अकबर का जन्म उसके किसके यहाँ हुआ था? अमरकोट के राणा बीरसाल के महल में। हुमायूं के असम असामयिक मृत्यु के पश्चात अकबर का राज्याभिषेक कहाँ पर किया गया? कालानौर, पंजाब में। कालानौर, पंजाब में। अकबर अपने संरक्षक बैरम खां को किस उपाधि प्रदान की? कौन सी उपाधि प्रदान की? खान ए खाना। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध किस राजपूत वंश से स्थापित किए? कछवाहों से। पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को मुगल सेना और हेमू के मध्य पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ, जिसमें हेमू की पराजय हुई। किस सूफी संत के दर्शन हेतु अकबर उसके दरबार अजमेर जाया करते थे? ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती। अकबर के शासनकाल में प्रचलित भू राजस्व व्यवस्था की एक प्रसिद्ध नीति आईने आईने दहशाल पद्धति किसके द्वारा स्थापित की गई? टोडरमल। अकबर द्वारा सभी धर्मों को सामंजस्य स्थापित करने के लिए पंद्रह सौ बयासी में किस धर्म की स्थापना की गई? दीन इलाही। दीन इलाही धर्म की स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू राजा था बीरबल। महाभारत का फारसी अनुवाद रज़मनामा के नाम से फैजी के नेतृत्व में किया गया, जिसमें बदायूनी भी शामिल था। वर्ष पंद्रह सौ अठहत्तर में अकबर द्वारा इबादत खाने की स्थापना किस स्थान पर की गई? फतेहपुर सीकरी। अकबर की विजय गोंडवाना विजय पंद्रह सौ चौंसठ में, चित्तौड़ विजय पंद्रह सौ अड़सठ में, कालिंजर विजय पंद्रह सौ सत्तर में, आमेर से संधि पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में, मारवाड़ विजय पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी, हल्दीघाट का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी, आसिरगढ़ का युद्ध सोलह सौ एक ईस्वी। अकबर के नौ रत्नों में से एक तानसेन महान संगीताचार्य गुरु हरिदास के शिष्य थे। अकबर के समकालीन शासक इंग्लैंड में महारानी एलिजाबेथ थी, फ्रांस में सम्राट हेनरी चौथे थे, ईरान में शाह अब्बास थे, रूस में जार ज़र इवान बेसिल एविच।
अकबर ने बंगाल तथा बिहार के किस वर्ष मुगल साम्राज्य में सम्मिलित किया? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। किस मुगल शासक के विरुद्ध जौनपुर से फतवा जारी किया गया? अकबर। अकबर द्वारा सर्वश्रेष्ठ इमारतें कहाँ पर निर्मित कराई गई? फतेहपुर सीकरी में। अकबरनामा की रचना किसके द्वारा की गई थी? अब्दुल फजल द्वारा। किस जैन संत को अकबर तथा जगत गुरु की उपाधि दी गई? आचार्य हरि विजय सूरी को। अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा का निर्माण किस विजय के उपलक्ष्य में करवाया था? गुजरात विजय। अमेरिका की खोज का उल्लेख किस मध्यकालीन भारतीय लेखक ने किया? अब्दुल फजल ने। दास प्रथा का अंत। अकबर के महत्वपूर्ण कार्य। दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ में, अकबर को हराम दल से मुक्ति पंद्रह सौ बासठ से, तीर्थयात्रा पर कर समाप्त पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी से, जजिया कर की समाप्ति पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी से, राजधानी आगरा से फतेहपुर सीकरी स्थानांतरण पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में, इबादत खाने की स्थापना पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में, इबादत खाने में सभी धर्मों का प्रवेश पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी से, मजहर का की घोषणा मजहर की घोषणा पंद्रह सौ उन्यासी से, दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बयासी से, इलाही संबत की स्थापना पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी से, राजधानी लाहौर स्थानांतरित पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में। प्रसिद्ध चित्रकार दसवंत किस मुगल साम्राज्य दरबार में से संबंधित है? अकबर। जब्ता प्रणाली किस शास, मुगल शासक के द्वारा प्रारंभ की गई? अकबर द्वारा। पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप तथा अकबर के सेनापति मानसिंह के मध्य हल्दी घाटी का युद्ध हुआ पंद्रह सौ छिहत्तर में, जिसमें महाराणा प्रताप की पराजय हुई। वर्ष उन्नीस सोलह सौ एक में अकबर ने अंतिम सैन्य अभियान कहाँ पर किया? असीरगढ़ का किला, खानदेश। अकबर के किस प्रसिद्ध चित्रकार ने सीरी कलम की उपाधि धारण की? अब्दुल समद। अब्दुल समद प्रदान की गई अब्दुल समद को। बीरबल का बचपन का नाम महेश दास। ग्वालियर में स्थित गुजरी महल किसके द्वारा बनवाया गया था? मानसिंह मान सिंह के द्वारा। अकबर के दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? रॉल फिंच थे, रॉल फिंच थे। अकबर ने जरी कलम की उपाधि किसे प्रदान की थी? मोहम्मद हुसैन को। लीलावती नामक वाणिज्य की पुस्तक, गणित की पुस्तक, लीलावती नामक गणित की पुस्तक का फारसी भाषा में अनुवाद किसने कराया था? फैजी ने।
ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासक कौन था? अकबर था। अब्दुल फजल की हत्या किसके द्वारा करवाई गई थी? जहांगीर के द्वारा। वर्ष पंद्रह सौ बयासी में टोडरमल कौन सा पद दिया गया था? दीवाने अशरफ। दीवाने अशरफ। अकबर की प्रथम प्रमुख विजय पानीपत का द्वितीय युद्ध 1526 में, गोंडवाना का विजय पंद्रह चित्तौड़ विजय पंद्रह सौ अड़सठ, मारवाड़ विजय 1570, हल्दीघाटी का युद्ध 1576 में, असीरगढ़ का युद्ध 1601 में। अकबर के नौ रत्न। बीरबल कवि प्रिय। नौ रत्नों में सबसे बुद्धिमान माना जाता था। इसका जन्म पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में कलापी के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। अब्दुल फजल दूसरा रत्न। ये सूफी शेख मुबारक के पुत्र थे, जिनका जन्म 1550 ईस्वी में हुआ था। इन्होंने अकबरनामा व आईन अकबरी जैसे महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना की। तानसेन, रामतनु पांडे। मिर्जा तानसेन का जन्म ग्वालियर में हुआ था। वे संगीत कला में अत्यधिक निपुण थे। तानसेन की संगीत सम्राट भी कहा जाता था। अकबर ने इन्हें कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि से सम्मानित किया। चतुर्थ, अब्दुल रहीम खान खान खाना। अब्दुल रहीम खान खाना ये बैरम खां के पुत्र थे। इन्होंने तुर्की में लिखे बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया था। अकबर ने इन्हें खान ए खाना की उपाधि से सम्मानित किया था। मान सिंह ये आमेर के राजा भर भारमल के पौत्र तथा भगवान दास के पुत्र थे। इन्होंने अकबर के साम्राज्य विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इनकी मृत्यु सोलह सौ ग्यारह में हुई थी। राजा टोडरमल, इनका जन्म अवध के सीतापुर ज़िले के लहरपुर तहसील में हुआ था। इनकी प्रसिद्धि का मुख्य कारण इनके द्वारा किए गए भूमि सुधार थे। दीवाने अशरफ के पद पर रहकर इन्होंने भूमि सुधार की सफल योजना चलाई। फैजी, ये अब्दुल फजल के बड़े भाई थे। इन्होंने महाभारत व श्री मद्भागवत गीता का फारसी अनुवाद किया था तथा अकबरनामा नामक ग्रंथ की रचना की थी। काफिर अजियुद्दीन, ये अकबर के निजी हकीम, चिकित्सक एवं मित्र थे। अकबर ने प्रसन्न होकर इन्हें अपने नवरत्नों में शामिल कर लिया था। मुल्ला दो प्याजा, ये बुद्धिमानी व वाकपटुता के कारण ये नवरत्नों में शामिल किए गए। इनको खाने में दो प्याजा व्यंजन अत्यधिक पसंद होने के कारण इनका नाम अकबर मुल्ला दो प्याजा कर दिया गया। अकबर ने भारत भारमल की पुत्री हरखाबाई अथवा जोधाबाई से विवाह किया था, जिसे जहांगीर सलीम का जन्म हुआ था, जिसे जहांगीर सलीम का।
अब हम देखेंगे जहांगीर 1605 से 1627 ईस्वी और शाहजहां 1627 से सोलह ईस्वी, इनके कार्यकाल को। चलिए, सोलह वर्ष 1605 ईस्वी में जहांगीर का राज्याभिषेक कहाँ किया गया था? आगरा में। शाहजहां की पत्नी नूरजहां का बचपन का नाम था मेहरुन्निसा। जहांगीर से विवाह के पश्चात नूरजहां नूरजहां गुट का निर्माण किया। इस गुट में प्रमुख थे शाहजादा शाहजादा खुर्रम, बाद में शाहजहां, अस्मत बेगम नूरजहां की माँ, एतमादुद्दौला या मिर्जा गियास बेग नूरजहां के पिता, आसफ खां नूरजहां का भाई। इस गुट का प्रभाव सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी तक रहा। मुगल चित्रकला किस के शासनकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुँची? जहांगीर। दुई अस्पा एवं सिंह अस्पा प्रथा किस शासनकाल द्वारा प्रारंभ किया गया था? शासक शासक द्वारा प्रारंभ किया जहांगीर। मुगलों एवं मेवाड़ की रा, के राणा के मध्य चित्तौड़ की संधि किस शासन शासक के शासनकाल में हस्ताक्षरित हुई थी? जहांगीर। ईस्ट इंडिया कंपनी में ने जहांगीर के दरबार में सबसे पहले किसे भेजा था? विलियम हॉकिंस को। जहांगीर ने इंग्लिश खान की की उपाधि से किस अंग्रेज को सम्मानित किया था? विलियम हॉकिंस को। भारत में किस मुगल शासक का मकबरा स्थित नहीं है? बाबर और जहांगीर का। बाबर का लाहौर काबुल में है और जहांगीर का लाहौर में है। जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन थे? उस्ताद मंसूर थे। मुगल दरबारों में किसने अपनी आत्मकथा ऑटोबायोग्राफी फारसी में लिखी? जहांगीर। खुसरो शाहजहां सॉरी खुसरो शाहजाद शाहजादा द्वारा जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह करने में सहायता देने के कारण जहांगीर द्वारा सिख गुरु अर्जुन देव को फांसी दे दी गई थी। जहांगीर के शासनकाल में मुख्य चित्रकार कौन थे? उस्ताद मंसूर व अब्दुल हसन। आगरा में एतमादुद्दौला का मकबरा किसके द्वारा बनवाया गया था? नूरजहां द्वारा। मरियम उज़ जमानी का मकबरा किसके द्वारा बनवाया गया था? जहांगीर के द्वारा। जहांगीर की आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी नाम से प्रसिद्ध है, जिसे पूर्ण करने का श्रेय मौत मड खां को दिया जाता है।
गुलाब से इत्र निकालने की विधि किसके द्वारा विकसित की गई थी? अस्मत बेगम, नूरजहां की माँ। किस मुगल सम्राट ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया था? शाहजहां। बलबन द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज सिजदा एवं पैबोस किस मुगल बादशाह ने समाप्त किया था? शाहजहां। शाहजहां की पत्नी अर्जुमंद बानो बेगम किस प्रचलित नाम से जानी जाती है? मुमताज महल। मुमताज महल की मृत्यु के पश्चात शाहजहां ने उसकी स्मृति में आगरा में ताजमहल का निर्माण करवाया। ताजमहल का वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी था। मयूर सिंहासन तख्त दाऊद का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? शाहजहां के द्वारा। शाहजहां के काल को किस इतिहासकार ने मुगल शासन का स्वर्ण युग कहा था? A L A L Srivastava. अपनी सहिष्णुता तथा उदारता के किस के कारण किस लघु अकबर के नाम से जाना जाता है? दारा शिकोह, शाहजहां का पुत्र को लघु अकबर के नाम। उपनिषदों का फारसी अनुवाद शाहजहां के शासनकाल में शाहजादा शाहजादे दारा शिकोह ने सिर अकबर शीर्षक के नाम से किया था। स्थापत्य कला का स्वर्णकाल किस मुगल शासन के मुगल शासक के शासनकाल को माना जाता है? शाहजहां। हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें किस इमारत में देखने को मिलती है? ताजमहल में। ईरान के शाह तथा मुगल शासकों के मध्य विवाद का मुख्य क्षेत्र था कंधार। शाहजहां को कोहिनूर हीरा किसके द्वारा उपहार में दिया गया था? मीर जुमला मीर जुमला के द्वारा। दिल्ली में स्थित लाल किले का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? शाहजहां के द्वारा। शाहजहां द्वारा बुलंद शाह बुल, शाह बुलंद इकबाल की उपाधि किसे प्रदान की गई? दारा शिकोह को। औरंगजेब सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक शासनकाल। शासक बनने से पूर्व औरंगज़ेब कहाँ का सूबेदार था? दक्कन दक्कन का। वर्ष सोलह सौ अंठावन में सामूगढ़ का युद्ध किसके मध्य हुआ था? औरंगज़ेब और दारा शिकोह के बीच।
मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति किस शासक बादशाह के शासनकाल में अंतर्गत थे? औरंगज़ेब। सत्रह सौ सात ईस्वी में औरंगज़ेब की मृत्यु किस के पश्चात कौन सम्राट बना? बहादुर शाह प्रथम। ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज़ गवर्नर को अंग्रेज़ औरंगज़ेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था? Sir John Child. बीबी के मकबरे का निर्माण किसने कराया था? औरंगज़ेब ने। किस मुगल शहजादे ने श्री कृष्ण गढ़वाल राज्य में आश्रम लिया था? सुलेमान शिकोह। किस मुगल बादशाह को ज़िंदा पीर कहा जाता था? औरंगज़ेब। औरंगज़ेब ने बीजापुर बीजापुर विजय किस वर्ष की थी? सोलह सौ छियासी में। उन्नीस सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में शिवाजी को किस मुगल सेनापति के साथ पोरबंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए? जय सिंह। मुगल कालीन भू राजस्व प्रणाली, खेत बटाई, खेत में ही अनाज का बंटवारा, लंक बटाई, अनाज को खलिहान में लाकर बिना भूसा निकाले बटाई, और रास बटाई, अनाज से भूसा निकाल कर बटाई। शासक और वज़ीर और वकील। बाबर, मेहदी ख्वाजा, हुमायूं, निजामुद्दीन अहमद व हिंदू बेग, अकबर, बैरम खान सर्वाधिक शक्तिशाली, जहांगीर यह पद रिक्त था, शाहजहां यह पद समाप्त हो गया। जजिया कर किस मुस्लिम शासन के काल में पुनः लगाया गया? औरंगज़ेब। औरंगज़ेब ने जोधपुर के शासक जसवंत सिंह को सोलह सौ अंठावन ईस्वी के धर्मत के युद्ध में पराजित किया। धर्मत किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, उज्जैन। किस मुगल बादशाह का राज्याभिषेक दो बार हुआ था? औरंगज़ेब का। औरंगज़ेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या था? दारुल इस्ला, इस्लामी। औरंगज़ेब के काल में बुंदेला सरदार छत्रसाल ने विद्रोह किया था, जिस किसके शासनकाल में? सतनामी विद्रोह द्वारा। किस मकबरे को द्वितीय ताजमहल कहा जाता है? राबिया उद दौरानी का मकबरा। औरंगज़ेब ने रबिया उद दौरानी का मकबरा, बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में बनवाया, जिसे ताजमहल की फूहड़ नकल भी कहा जाता है। दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? औरंगज़ेब ने। औरंगज़ेब ने दक्षिण में किन दो राज्यों पर विजय की थी? बीजापुर और गोलकुंडा।
मुगल कालीन सूबे की संख्या, शासन शासक का नाम, सूबे की संख्या, जुड़े नए जुड़े सूबे। अकबर में बारह सूबे थे, आईने अकबरी में वर्णित है। प्लस थ्री पंद्रह, तीन नए जुड़े, बाबरा, खानदेश, अहमदनगर। जहांगीर के समय पंद्रह सूबे थे, कांगड़ा को जीतकर लाहौर सूबे में शामिल किया गया। शाहजहां में अठारह सूबे थे, तीन सूबे कश्मीर, थट्टा और उड़ीसा नए जोड़े। औरंगजेब बीस अथवा इक्कीस सूबे से दो बीजपुर गोलकुंडा सोलह सौ छियासी सोलह सौ सत्तासी में जोड़े। औरंगजेब हिंदू त्योहारों को सार्वजनिक रूप से मनाए जाने पर तथा सार्वजनिक नृत्य व संगीत पर प्रतिबंध लगा दिया था।